आज मैं आपके लिए गेहूँ के आटे और आलू से बनने वाली बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं या फिर शाम को हल्की फुल्की भूख में भी एंजॉय कर सकते हैं। इस रेसिपी को आप बच्चों की पार्टी में भी बना सकते हैं या फिर किटी पार्टी है उसमें भी आप बना के इन्हें सर्व कर सकते हैं। सभी को ये बहुत पसंद आएगा, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, क्योंकि इसे हमने गेहूँ के आटे और आलू से बना के तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना है। तो hi everyone, welcome back to my kitchen. तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक बड़े साइज़ का मिक्सिंग बाउल। तो उसमें हम लेंगे लगभग एक कप गेहूँ का आटा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए आप यहाँ पे आधे गेहूँ का आटा और आधा मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने इसे गेहूँ के आटे से ही बनाया है। और उसी के साथ अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच भर के सूजी, जिससे कि नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारा बनेगा। स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए और डालेंगे अब थोड़ी सी अजवाइन। तो अजवाइन को हाथों पे क्रश करके डालें, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे लगभग एक से दो चम्मच भर के कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल डालने के बाद पहले तो आप हाथों की मदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पे अभी आपको इसमें पानी ऐड नहीं करना है, पहले आटे को सभी मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स कर लें और उसके बाद रूम टेम्परेचर का आपको पानी लेना है और थोड़ा-थोड़ा करके अच्छा सा सख्त एक इसका डो बना के तैयार कर लीजिए। डो बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, डो हमारा बनके तैयार है। अब इसे रेस्ट के लिए रख देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए, क्योंकि इसमें हमने सूजी डाली है तो वो अच्छे से फूल जाएगी। तो तब तक हम इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े आलूओं को ग्रेट कर लिया है। आलूओं को पहले हमने उबाल लिया था, अच्छे से ठंडे होने दिए हैं, उसके बाद हमने इन्हें ग्रेट कर लिया है। और अब डालेंगे इसमें हल्के फुल्के मसाले, जैसे कि थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, साथ में ही गरम मसाला, साथ ही ऐड करेंगे थोड़ा सा भुने जीरे का पाउडर और उसके बाद हमने यहाँ पे ऐड किया है थोड़ा सा चाट मसाला। इससे जो स्टफिंग बनेगी ना हमारी खूब तीखी चटपटी बनेगी, स्वाद बहुत अच्छा आएगा। वन फोर्थ चम्मच ऐड करेंगे आमचूर का पाउडर, जिससे कि अच्छी सी खटास आ जाएगी। और साथ ही इसमें ऐड करेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं इन्हें तो आप यहाँ पे इन्हें स्किप कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, बस थोड़े से ही डालेंगे, क्योंकि इसमें पहले ही हमने लाल मिर्ची का पाउडर डाल रखा है। और उसके बाद हम डालेंगे बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च। तो यहाँ पे अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का। तो अदरक के टुकड़े को अच्छे से मैंने छील लिया है और इस तरह बारीक वाले ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लेंगे।
देखिए इस तरह। तो अदरक का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है स्टफिंग में तो आप अदरक को ज़रूर ऐड करें। सभी को डालने के बाद अच्छे से आप इसे मिक्स कर लें। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी स्टफिंग भी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। अच्छे से हमने सभी मसालों को मिक्स कर लिया है। तो अब हमें हाथों पे लेना है थोड़ा सा ऑयल, अच्छे से ग्रीस कर लीजिए हाथों को, जिससे कि मिक्स चिपके ना। और थोड़ा सा मिक्स का पोर्शन लेना है और इस तरह से हम पहले एक लड्डू बनाएँगे और उसके बाद इसे लंबाई में शेप दे देंगे, क्योंकि आज हम जो नाश्ता बनाने वाले हैं वो इसी शेप में बनाने वाले हैं। तो इस तरह पतले पतले रोल मैंने बना के इसके रख लिए हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप आलू के मिक्स में प्याज को बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। अगर आपको प्याज का नाश्ता पसंद है तो आप यहाँ पे प्याज को भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे सिर्फ आलू की स्टफिंग तैयार की है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे सभी आलू के रोल बनके बिल्कुल तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब चलते हैं आगे की तरफ। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो डो है वो बिल्कुल परफेक्ट अच्छे से फूल गया है, पहले से अच्छा सेट हो गया है। तो अब इस पे हम डालेंगे लगभग एक से दो चम्मच ऑयल और अच्छे से दोबारा से इसे हाथों की मदद से मसल लेंगे, जिससे आटा काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा और जो हमारा नाश्ता बनेगा बहुत ही क्रिस्पी करारा बनेगा। उसके बाद हमें लेना है एक चॉपिंग बोर्ड और उसे अच्छे से ऑयल से आप पहले ग्रीस कर लें। तो सबसे पहले हम इसकी एक लोई बना के तैयार कर लेंगे और फिर एक इसकी बड़ी सी रोटी बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे काफ़ी बड़ी मैंने रोटी बना के तैयार कर ली है और इस तरह की एक आपको कटोरी लेनी है। अगर आपके पास कटोरी ना हो तो आप ग्लास भी ले सकते हैं। इस तरह कटोरी को प्रेस करके हम छोटी-छोटी पूरियाँ बना लेंगे। ऐसा करने से हमारा सभी नाश्ता बिल्कुल एक शेप में बनके तैयार होगा। तो इन्हें उठा के अब हम दूसरी प्लेट में रख लेंगे और जो आटा बचा है उसकी दोबारा से लोई बनाएंगे और एक बड़ी सी रोटी बना के दोबारा से हम छोटी-छोटी पूरियों को कट कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी हमारी पूरियाँ बनके बिल्कुल तैयार हो गई हैं। देखिए, तो चलिए अब झटपट से आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे इस तरह एक पूरी लेनी है और जो हमने स्टफिंग बना के रखी है सेंटर में आपको उसे रखना है। दोनों साइड आपको हल्का हल्का सा इस पर पानी लगाना है, जिससे कि इसके किनारे अच्छे से चिपक जाएं और फ्राई करते समय बिल्कुल भी ना खुलें। तो देखिए फ्रेंड्स, जिस तरह मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम आपको वैसे ही करना है। दोनों साइड से अच्छे से इसे प्रेस करके दबा दीजिए और पीछे भी आपको और आगे भी दोनों साइड थोड़ा थोड़ा सा पानी लगा लेना है। फिर एक पोर्शन को आप उठा के आगे की तरफ रोल कर दीजिए। देखिए इस तरह बहुत अच्छे से ये सील हो जाता है चारों तरफ से और बिल्कुल भी नहीं खुलता है। बस हाथ की मदद से थोड़ा सा इस तरह से लंबाई में इसे प्रेस कर दीजिए, बहुत हल्के हल्के आराम से। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही शानदार। तो बस इसी तरह हम सभी नाश्ते को अब बना के तैयार कर लेते हैं। तो एक मैं आपको और दिखा देती हूँ कि कैसे बनाना है इसे। एक पूरी लेनी है आपको और सेंटर में रखना है मिक्स। और इस तरह पानी लगा के दोनों साइड अच्छे से इसे प्रेस कर दीजिए। फिर आगे पीछे भी हल्का हल्का पानी लगा लीजिए और इसे दोनों साइड रोल कर दीजिए। देखिए इस तरह। बिल्कुल परफेक्ट। तो देखा फ्रेंड्स कितना आसान है इसे बनाना। उसके बाद हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा रोल और कर दें। तो बस इसी तरह हमने सभी रोल्स को बना के तैयार कर लिया है। तो एक कप आटे में आपके सात से आठ रोल बन के तैयार हो जाएँगे। तो चलिए अब झटपट से हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे तेल अच्छा खासा गर्म हो गया है तो धीरे धीरे करके सभी रोल को उठा के इसमें डाल देंगे। तो दोस्तों आप इन्हें इस तरह स्टोर भी कर सकते हैं, बना के आप फ्रिज में स्टोर कर लीजिए और सुबह को जब आपको बच्चों को देना है तो आप इन्हें फटाफट गर्मा गर्म तेल में फ्राई करके उन्हें स्कूल के लिए दे सकते हैं। बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी नाश्ता है क्योंकि हमने इसे गेहूँ से बना के तैयार किया है और साथ में ही बहुत अच्छी तीखी इसमें स्टफिंग भी है तो बच्चों को ये बहुत पसंद आएँगे और लुक वाइज भी ये बहुत ही ज़्यादा औसम है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी को हमने इसमें डाल दिया है और जब नीचे अच्छा कलर आ जाएगा तब इन्हें पलट देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे थोड़ा सा कलर आ गया है, अब इन्हें फटाफट से हम पलट देते हैं। बस इसी तरह आप दोनों साइड अलट पलट के अच्छा कलर आने तक इन्हें सेक लीजिए। स्टार्टिंग में आप गैस की फ्लेम को हाई रखें और उसके बाद आप थोड़ी सी कम कर दें। मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से आप इन्हें सेक लें, जिससे कि ये अच्छे से अंदर तक क्रिस्प हो जाएँ और अंदर तक पक जाएँ। तो दोस्तों, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप इसकी पूरी बनाएँ तो बहुत ज़्यादा मोटी ना बनाएँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी रोज़ जो हैं हमारे बन के बिल्कुल रेडी हैं और आप कलर देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा आया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी हैं। और उससे भी आसान बात यह है कि इन्हें बनाना बहुत आसान है। तो झटपट से अब इन्हें निकाल लेते हैं। इस तरह इनका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो नीचे ही निकल जाएगा। वैसे ये बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं करते हैं, आप चाहें तो इन्हें टिश्यू पेपर पे भी निकाल सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है गर्मा गर्म एकदम टी टाइम स्नैक्स। आप इसे टी टाइम स्नैक्स के रूप में सर्व कर सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर ब्रेकफास्ट में भी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी और बनाना तो एकदम आसान और लुक वाइज बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। सभी आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाया। आप इन्हें हरे धनिए की चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो जल्दी मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.